की, भारत माता की।
बोले सोनिया की सारी बातें आप सब जानते हो। कोई आपके लिए ना ये देश नया है, ना प्रदेश नया है, ना ये समाज नया है, ना राजनीति नई है, ना खेती किसानी नई है। आप सबको पता है कि आपके मुद्दे क्या हैं और उन मुद्दों का समाधान कौन कर सकता है। मैं पूरी ज़िम्मेदारी के साथ इस बात को कह सकता हूँ कि देश की आज़ादी के बाद जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पिछले दस वर्षों में काम किया है, प्रदेश में मनोहर लाल जी के नेतृत्व में काम किया है और आने वाले समय में नायब सैनी जी के नेतृत्व में जिस तरीके से काम की कोशिश है, साथियों, ये रोड़ी से लेकर के पूरा सिरसा संसदीय क्षेत्र और पूरा हरियाणा इन काबिल हाथों में आपका महफूज है, इसलिए पूरी मजबूती से जो एक संकल्प लिया है भारतीय जनता पार्टी ने, आप सबने, हम लोगों ने मिलकर के कि हमें 400 पार कराना है 2024 में 4 जून को जब वोटों की गिनती होगी तो 400 पार का जो ये नारा है, ये परवान चढ़ना चाहिए, ये फतेह होनी चाहिए और तभी मैं समझता हूँ कि देश तेज़ी के साथ आने वाले समय में आगे बढ़ेगा और जो 10 साल में एक मज़बूत बुनियाद रखी है, हम सब यहाँ पर बैठे हैं, सब इस बात को जानते हैं कि जब नींव खुदती है, नींव से जब बड़े बड़े पिलर खड़े होते हैं तो थोड़ा सा मुश्किल काम होता है। लेकिन जब पिलर खड़े हो जाते हैं, ग्राउंड फ्लोर का, फ़र्स्ट फ्लोर का, जब लेंटर लग जाता है तो अगर मज़बूत बुनियाद है तो 50 मंजिल इमारत खड़ी कर लो 100 फुट 100 मंजिल कर लो 200 मंजिल कर लो, कितनी भी भव्य जैसे राम मंदिर साढ़े पाँच सौ साल बाद बना है, वैसे ही मैं समझता हूँ दिव्य और भव्य इमारत अगले पाँच वर्षों में खड़ी होनी है। इसलिए आप सब लोग मोदी जी के विजन मिशन के साथ जुड़ें और सुनिश्चित करें कि दो तक हमारे भारत वो विकसित भारत होगा। अगले पाँच वर्षों में हमारा भारत वो दुनिया की सबसे तीसरी बड़ी ताकत होगा। आने वाले समय में किसान मजदूर और हर तरीके से ताकतवर बने। मनोहर लाल जी ने जैसे बिना पर्ची बिना खर्ची के एक एक गाँव में 200-200 नौकरी देने का काम किया है, वैसे ही आने वाले समय में सरकारी नौकरी आपको मिले, यहाँ पर उद्योग धंधे स्थापित हो। पुराने समय में जब मैं 2009 में सांसद बना तो जब मैं बात करता था उद्योग जगत के लीडर से, बड़े-बड़े कंपनियों से, कॉरपोरेट से, मैं कहता था आओ सिरसा बड़ा खुशहाल इलाका है, बहुत खेती में नंबर वन है पूरे देश के अंदर, यहाँ नरमा, धान, किन्नू, हर चीज यहाँ पर गेहूँ पैदा होता है। गेहूँ में लगातार तीन चार वर्ष सिरसा जिला पूरे हिंदुस्तान में नंबर एक था। तो आइए यहाँ पर कुछ शुरू करा जाए। लोग कहते थे कनेक्टिविटी नहीं है। चौड़े चौड़े रोड बनाने का काम आज मैं माननीय मनोहर लाल जी का धन्यवाद करता हूँ, क्योंकि ये डबवाली के साथी भी कुछ साथी बैठे हैं, आदित्य जी और एक दो साथी हमारे यहाँ पर है। उस समय कई कई बार पत्थर रखे गए जो डबवाली का देव जी भी यहाँ पर बैठे, लेकिन कभी ना तो आरओबी बना, ना कभी हाईवे बना। उस समय शुरुआत हमारे समय में हुई, लेकिन उस समय चौदह में हम हार गए। मुझे लगा भाई ये अब प्रोजेक्ट जो है वो खटाई में चले जाएँगे, लेकिन माननीय मनोहर लाल जी ने ना केवल डबवाली से लेकर के हिसार का फोर लेन रोड बनवाने का काम किया, बल्कि उसके साथ साथ जो भी और संभव था वो कोशिश करी और आने वाले समय में चौटाला गाँव से लेकर के और पानीपत तक का नया हाईवे भी प्रपोज है। तो इसलिए साथियों, ये अगर कोई करेगा तो भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी और प्रदेश का मनोहर लाल जी और नायब जी का नेतृत्व करेगा। इसलिए पार्टी ने आज मुझे एक बार फिर मौका दिया है। हमने पहले भी पूरी कोशिश करी, पूरी निष्ठा ईमानदारी से, लगातार हर तरीके से इस क्षेत्र के लिए बड़े से बड़ा और छोटे से छोटा, क्योंकि इकलौता मैं सांसद था, एक विधायक उस समय थे, लेकिन आठ सीटों पे सरपंच का काम हो, विधायक का काम हो, छोटे से छोटे कॉरपोरेटर का काम हो, वो उन पाँच वर्षों में हमने करके दिखाया। हमने विपक्ष की भी ज़िम्मेदारी और भूमिका निभाई। और मैं आज यहाँ पर उन तमाम साथियों से कहना चाहता हूँ कि साथियों, जब समय आता है तो देर हो चुकी होती है। कहते हैं ना, अब पछताए क्या होता है जब चिगड़िया चुग गई खेत। ये जो विपक्ष इंडिया अलायंस, जिसको लोग घमंडिया जो गठबंधन है वो भी कहते हैं, इनसे सावधान हो जाइए। मैं और मेरे जैसे हज़ारों लाखों लोग वो इनके मारे हुए हैं, सताए हुए हैं। ये शोषण की दुकान है। ये कहते हैं ना हमारी नफरत की, और ये कहते हैं कि भाई हमने तो मोहब्बत की दुकान खोल दी है। अरे साथियों, इन्होंने 50 साल 55 साल जब इनको मौका मिला, शोषण की दुकान बनाई। एक एक व्यक्ति का इस देश के मीठा मीठा खून पीने का काम किया, भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने का काम किया। इसलिए मैं बहुत ज़्यादा कुछ ना कहते हुए इतना ही कहूँगा कि अब समय आ गया है। 25 तारीख तक ये 40-45 दिन का सही उपयोग करिए। और जैसे रोड़ी ने हमेशा मुझे बहुत मजबूती से जिताने का काम किया है, मैं एक बार फिर रोड़ी की जनता, कालावाली और सिरसा के साथियों से आह्वान करता हूँ कि आपको पीछे मुड़ के देखना नहीं पड़ेगा। जिसके साथ इतना मज़बूत नेतृत्व खड़ा हो, जो अनुशासित फौज हो, जिसका कैडर मज़बूत हो, जिसके हमारे संघर्षशील और तपस्वी साथी हो, मैं समझता हूं कि उनका भविष्य सबका उज्जवल होगा। इसलिए पूरी ताकत लगाइए और आने वाले समय में 400 पार करिए और सिरसा का ये कमल बहुत मजबूती से खिले। पिछली बार तीन लाख से बहन सुनीता दुग्गल जी को आप लोगों ने जिताने का काम किया। अभी वो आह्वान भी कर रही थी, उन्होंने भी लगातार संघर्ष किया। वो चर्चा भी कर रही थी कि भाई मैं किस तरीके से राजनीति में आई। वो कह रही थी कि ये फेयरवेल है। मैं हमारी बड़ी बहन को कहना चाहूंगा कि राजनीति में आना भी मुश्किल है, राजनीति में जाना भी मुश्किल है। कोई फेयरवेल नहीं है, ये आपकी फेयरवेल नहीं। अभी तो वेल वेल आगे होता रहे, सब अच्छा अच्छा आपके लिए होता रहे, पार्टी के लिए होता रहे, इनके लिए होता रहे। और भाई सिरसा जी ने जिस विस्तार से बात कही है, मैं इतना ही उनको कहूंगा, हमारे तो पुराने साथी रहे हैं, बीस पच्चीस साल से संबंध रहा है, कि उन्होंने इस पूरे इलाके का, इस जिले का नाम रोशन किया है। इसी तरीके से रोशन करते रहिए। मैं कोविड के दौरान देखता था, मैंने भाई साहब को फोन किया। कोविड के दौरान जब लोग परेशान थे तो कुछ लोगों का मेरे पास भी फोन आया, हमने इनको रेफर किया और दिल्ली में इन्होंने उनका इलाज कराने का काम किया। ऐसी जो सोच है कि सेवा और मानवता भलाई की, वो सोच इसी तरीके से कायम रहे। मैं एक बार फिर पुनः आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। माननीय मनोहर लाल जी का एक बार फिर स्वागत करता हूं और उनको यही विश्वास दिलाता हूं कि जिस भाव और भावना से आप लोगों ने, नरेंद्र मोदी जी ने, अमित शाह जी ने, जेपी नड्डा जी ने, विप्लव जी ने, नायब जी ने, सब लोगों ने मिलकर के ये टिकट दी है, उस उम्मीद पर हम खरा उतरेंगे और सिरसा को नई ऊंचाइयों पर लेकर के जाएंगे। विकसित भारत में ये एक अपने आप में ये इलाका चमके, ये हमारी सबकी कोशिश होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। बोले सो निहाल। धन्यवाद।